नमस्कास वागता आपका नाइन टीवी पर मैं हूँ आपके साथ श्वेता भटाचारे शाम के चार बच चुके हैं और वक्त हो चला है फेस टू फेस का जी हाँ आज फिर हमारे साथ दो गेस जुडेंगे और अपने बात रखेंगे फैसला आपको करना है यहाँ यूपी में कमिशनरिस सिस्टम मुहर अब जो है कैबनेट की लग चुकी है नौइडा और लखनव में कमिशनर होंगे और योगी सरकार इसे सकारात्मक कदम बता रही है कानून विवस्था अच्छी होगी सुधरेगी लेकिन विपक्ष जो है वो हमलावर है और सरकार पर निशाना साधरा अपने अपने तर्क हैं दोनों के तो आज बीजेपी से हमारे साथ बीजेपी के लीडिया और प्रवक्ता अनरुद सिंग जुडेंगे और सपा के अर्विन कठेरिया हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो बें मौजूद है ये दोनों अपनी अपनी बात रखेंगे और डिसाइट तो आपको करना है कि किसकी बात में कितना दम है कमिशनरी सिस्टम अगर लागू हो जाता है तो क्या कानून विवस्ता सुद्रेगी नहीं सुद्रेगी पक्ष, विपक्ष क्या कुछ कह रहा है? सब कुछ आपके सामने होगा तो योगी कैबनेट ने राजी में बढ़ते अपराद को रोकने के लिए कहम कदम उठाया है राजी की पुलिसिंग विवस्था को चुस्थ दुरूस्थ करने के लिए योगी क्याबनेट ने पुलिस कमिशनरी सिस्टम के पुस्ताव को हरी जंडी दे दी है लेकिन विपक्ष इस पुलिस कमिशनरी सिस्टम को लेकर योगी सरकार को घेर रही है यूपी में कमिशनर सिस्टम को मंजूरी सिस्टम पर विपक्ष का सरकार परवार कानूम व्यवस्ता पर सरकार नाकाब लंबे समय से कमिशनरी सिस्टम के लागू होने का इंतजार हो रहा था और आखिरकार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ में लखनव और नॉइड़ा में पुलिस कमिशनरी सिस्टम को मंजूरी दे ही दी कविनेट की बैठक में इस फैसले को मंजूरी मिली है जहां मंजूरी मिलने के बाद मुख्यमंत्री योगी ने बताया कि कैसे पिछले 50 सालों से बेहतर और स्मार्ट पुलिसिंग के लिए पुलिस आयुक्ट प्रणाली की मांग की जा रही थी मुझे बताते वे प्रसंता है कि आज हमारी कैबनेट में प्रदेश की राजधानी लुखनो और प्रदेश की आर्थिक राजधानी की रूप में बिख्याद गोड़ा इन दोनों में पुलिस आयुक्ट प्रणाली लागो करने का अभी यह कस्ताव पास किया है इस दोरान प्रेस कॉंफरेंस कर बताया गया कि कमिश्णरी सिस्टम में AD चेस्तर के अधिकारी खुलिस आयुक्ट होंगे 9 SP रेंग के अधिकारी तेनाथ होंगे साथ ही एक महिला SP रेंग के अधिकारी भी सिस्टम में तेनाथ होंगी इस सिस्टम में निर्वेय अफ़ंड का इस्तेमाल भी होगा वहीं पाइलट प्रोजेक्ट के तौर पर इस सिस्टम की शुरुवात लखनों और नौईडा में की गई है जहां आलोग सिंग नौईडा तो उजीत पांडे लखनों के पहले पुलिस कमिशनर होंगे अब इस सिस्टम को लेकर विपक्ष योगी सरकार पर हमलावार दिख रहा है विपक्ष का कहना है कि यूपी में विफल होई कानून ब्यवस्था के चलते ही योगी सरकार अब कमिशनरी कानून को लागू कर रही है दिखे कांग्रेश पाल्टी का अस्परस रूप से मानना है कि किसी ब्यवस्था परवरतन से कोई कानून ब्यवस्था सुधार होने वाला नहीं है क्योंकि ये कांग्रेश सरकार के नियत से जुड़ा हुआ सवाल है भात्य जन्ता पाल्टी जब से 17 से 17 में आई है पूरी तरीके से पच्छपाती ध्यम से काम करें इसलिए तमाम दाओं और वादों के बाद ना तो अपराद कम हुए ना हत्याय कम हुई ना बलातकार कम हुई जंदर राज में तब्दील हो गया हमारा उत्तर प्रदेश फिलाल यूपी में इस कमिश्री सिस्टम को सिर्फ दो शेहरों में लागू किया गया है जहां आने वाले वक्त में इसे तीन और शेहरों में भी लागू किया जाएगा लेकिन उससे पहले देखना ये होगा कि क्या कमिश्री सिस्टम लागू होने पर अपराद पर लगाम लग पाएगी नरेंदर यादव, R9 TV, लकनव, उत्तर प्रदेश, उत्रा ख़ड़ तो फेस टू फेस में आज हमारे साथ BGP की लेडर अनरुज सिंग मौजूद है कमिश्री सिस्टम कहीं न कहीं तो कहते हैं कि सुधार आएगा लेकिन बिना पुलिस रिफॉर्म के वही पुलिस कर्मी होंगे माइंसेट वही होगा सिर्फ कमिश्री सिस्टम लागू कर देने से क्या विवस्था बदल जाएंगी मैं बताना चाहूंगा अभी कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टिक दोनों के स्पोक्स परसन के में बास सुन रहा था कॉंग्रेस के टाइम में राम नरेश यादो जी चीफ इनिस्टर हुआ करते थे तो उन्होंने कमिश्री लाया था और कानपूर के अंदर पहले पुलिस कमिश्र का नाम आया लेकिन पता नहीं किस दबाव में उसको हटाना पड़ा कि वो आगे प्रोशीड नहीं हो पाया यह क्या और दूसरा होता है कानध्भदौरिया बोल रहे थे पावर कलेंदेन तो ही है जब समाजवादी पार्टी सत्ता में रहती है यह भाठचा भाठचपा पावर में आती तो जनता को समझ में आता है कि दोनों के पीज में क्या डि…… होता है कि एक तरफ वो आतंग बादियों को स्टाई देते हैं, एक तरफ हम आतंग बादियों को फासी पचड़ाते हैं, खैर उस पर डिवेट नहीं करना, हमें डिवेट इस पर आता कमिशनरी सिस्क्रम पे बिल्कुल होता है, क्योंकि रीजन क्या होता है, कि जो सामंजस नहीं बैठा और इसके पहले कई बार इसा रीफॉंस की बाते आई गई हैं कि 10 अगर अरबन पापुलेशन है, तो हम पर कमिशनरी सिस्टम लाना चाहिए, तो कमिशनरी सिस्टम लाया गया, और रहेगी बात अगर यहां पे नोएड़ा के अंदर स्पी होता है, स् कम से कम लेवल 14, 11, 15 रहें का IPS officer यहां पे डेप्यूट होगा, उसके अंडर कम से कम more than 15 IPS यहां पे आएंगे, जहां पे 25 लाग पॉपलेशन, तो जाहिड सी बात है, चीजे बहुत लोकल लेवल, वो फिल्टर होंगी, और चीजे पेनिट्रेट होंगी, क्राइम के कंट्रोल किया जाएगा, कई ऐसी चीजें हैं, टक्निकी चीजें हैं, जो जुनको सुल्जाना बड़ा आसान हो जाएगा, सपोच करिये हमें एक पुलिस officer जा रहा है, अब उसको कहीं पे कहीं पे दंगा भड़का हुआ है, अब उस दंगे को कंट्रोल करना है, तो सबसे पहले SDM को फोन करिये, ADM को फोन करिये, district magistrate को फोन करिये, तो district magistrate की power को नहीं छोड़ा चेड़ा गया, चाहिए land acquisition का मामला, चाहिए revenue collection का मामला, उनका लिया है, लेकिन जो law and order crime से related reform थे, उसको commissionaries में होना चाहिए, और जरूरी है होना, अब पता चले बेचार 144 के लिए SP फोन कर रहा DM को DM सब अब लेबल नहीं है, या उनके बीच में आता नहीं लगना चाहिए, और control SP को करना है, जिसलिए बहतर एक commissionary reform जो हो रहा है, बहुत अच्छा है, और ये तो आज की demand नहीं सारी सरकारों के time पे demand हुई थी, चाहिए Congress का रीजिम में हुआ, रावनेरिस च्यादो जी ये तुम reform लेके आए, हम किसी दबाओं में ने जुके, ना हम bureaucracy के दबाओं जुके, ना हम leadership के दबाओं जुके. पाती है, मिल नहीं पाती है, आप आप से पूछना चाहता हूं कि वो आईजी रहेंग के अधकारी से कैसे मिलेंगे? चैक रहेंगे, एडीजी रहेंगे, ओफिसर कुपर इजली कुछी दबाओं नहीं जाल सकता है. उसको मर्जी होता था कोई क्राइम को उसे तुरूंत इमीडियेट कंडूर करता था अब कमिशनर की पास उससे ज़्यादा पावर है बंदू कमिशनर बियाईपी पोस्ट होती है कि दिन में दस बार सीम से बात करेगा ये भारती जंता पार्टी के लोग अपने शुवदा के अंसार पद बांट रहे हैं शुवदा के अंसार पावर होती है जहाँ जाँ जिस राजियों में सरकार है के अंदर में भी देख लेजिए तीन सेना धच्चे को उपर रहे का द्यक्ट बना दिया उन्होंने अरे साब वो तो डिमांट कॉंग्रेस प्ताइन ने उठी थी आप लोगों के मन में पाप है आजमियों मोदी जी के अंदर रिक्षा सकती है आप आपकी वही पुलिस है जो भुलंस हैं के अंदर गुसकर लूट पार करती है पुलिस रिफॉर्म कितनी बार ये बात रहेगे उत्तर प्रदेश के अंदर कि अगर में विल्कुल पाप भर गया यह लोग अच्छे मुंसे काम नहीं कर रहे उत्तर प्रदेश की सरकार में मैं इंसे जानने चालता हूं और ये और पहली बात आप लोगों की इच्छा सकते नहीं है इच्छा सकते नहीं है आप की वही पुलेसर के अगे जुट रहे हैं आज उनीज तारीकों को जो चाहिए पुलीस प्रदेश के लिए नहीं है कोई साथा रास नहीं दी आप किसमें प्रभी बनाना और आपके भी सरकार में प्रभू जल था लेकिन आपके अंदर इच्छा सकती नहीं थी आप नहीं कर पाए हमारे अंदर इच्छा सकती है हम बना हुआ है में हर जगा आप दूसरों के कानून को बना हुआ है अगर काम करने की इक्षा है आप गरीब जंता के लिए अगर काम करना चाहे थे आज उत्तर प्रदेश में आपने दे दिया पांस लाग रुपा आपने दे दिया आपने क्यों नहीं दिया किसानों के मस्पी आपने दे दिया और उपी आपने दे दिया आप गिना दीजिए आपने क्या किया आप उनी सरकार में गिना दीजिए गरीब जंता के लिए आप क्या किया समाजोदी पार्टी सरकार में गिना दीजिए दो हजार बारस दो हजार सत्रा में आपने क्या किया अज बताए आपने बताए क्या किया ए? कशोटे आपके सरकार में वाइसाब है प्रों किया व्ट आपके समूट्भाही से ंधिया का प्लेक पेलिंग फाद सार ही आपके हैं harmonious मलियाबाद आपके थाम प्र Toyota यहाज तुर ने मि CHRIS मेरे हैं भींद्र के थाहएं भाइसाब है है आप चना करतुम्त नंतुन का काम कर रहे हो गन्ना किसानों को पैसा वापस दूआ इसके बार ये काम कर दिए आपके पूरी सुगर्मिल बेज दी थी आपके पुर्दान मंतरी जी ने का आदा देस नहीं बिकने दूँगा देस नहीं जुकने दिए रोपया इसर क्वर्दान में बीजिए ने कंप्रेटिव सुगर्मिल नहीं चुड़ाइं दोफ़ें दॉबार रहें दोभार रहें दोजार दोजार जार डोजार दोजार अबनेर लिए अर्विंड जी ये बता यह सुगर्णीर सिस्टम के अगेंस्ट हैं या सपोर्ट में है कमिशनरी सिस्टम घलत तो नहीं होता है तो आप इसके अगेंस्ट में या सपोर्ट कर रहा है कि उत्तर प्रदेश का क्राइम इन से कंट्रॉल नहीं हो रहा है पहली बात तो यह दूसरी बात यह अपने सुबदा पहले भी हमार अपन नगर के दंगों कितने फ़यां तरवाये थे यहीं बिल्कुल आपकी थी आजम जी के भैस दूरी जाने के लिए इस सरकार की मैं आपको डेपनीशन पता हूँ अपके सरकार की डेपनीशन बताता हूँ मानावता को काटके मानावता की हत्या करके हमारी सरकार की डिफनेशन सबका साथ, सबका बिकास, सबका बिश्वाद, अगर जांच मैठा दी जाए, छैसे करोड़ रुप्या काई हूई है अप बता दीजे, पीडियेश में हम लोग बिठा रहे हैं लेकिन ये 600 करोल में आपसे पूचना चाहता हूँ जो 2019-2020 में दिया गया था। आपके सरकार हो रहे हैं तो ये तो बता दीजे कि आपती किस चीज़ पर क्या कमिशनरी सिस्टम पर आपकी प्रहस्ता पर इनके पॉल्ची पर नहीं समला कानून व्यवस्था तो आपने कमिशनरी लागू कर दिया तो अच्छी बात है ना अच्छा कदम है आपकी आपती बत अच्छी बेखता हैं थी मैं आप से हमारी जो मैला प्रकॉष्टी नी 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 चोड़िये यह प्रकॉष्टी के साथ है नहीं हमें तो आईजी रहेंग की मैला बिठाई दूसमें अब हमें या पती यह इनके नियत में डिस्टिक के बात हो रही है कमिशनरी के अंदर बात ह रही है कि जो डीच्छी और रहेंग होगी डिपटी कमिशनरा पुलिस होगी वूमें सेल की को होगी तो नी नीयत हमारी नीयत को साथ है हम अच्छा स्वास देंगे अच्छी सुरक्षा देंगे मैं आपके चैनल बे बैटके मैं ये बात कहना चाहता हूँ अरुजी से कि यदि माना आप एक बार जित चुके दो अजार सत्या में अब हर समाज, हर जात, हर धर्म के लिए आपको काम करना चाहिए इस वर उपर देख रहा है इतियास के पण्णों में ये चीज नोट होगी कि आप इमानदारी से आप काम नहीं कर रहे हैं इस परदेश की जन्ता को आपने रुला दिया नोजी इमानदारी से बिलकुल नोट होगी का औरंग जेब को हमने 2017 बे बाहर कर दिया बिलकुल नहीं बिलकुर नोट होगी आप फालतुगी तुक्त हो रहा है लिए लुग दिक्कत क्या है कि अगर ये आप आपके ऐसी प्रिष्टती कौन सी बन गई आ है कि आप रिजर बैंक से पैसा उठा रहे हो दैसको बैक रहे हो है क्या तरीका है आप हर पूरा जन्ता पाइटिक सरकार को तब आपको रोकना चाहिए था में याद है कि उन्होंने छोटी-चोटी बखरी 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 लोन सारा सारा चाहिए वोटाला कर दिया तो आपके लिए पीजेपी की नेता कह रहे ते कि आप ने ता गरीबी का डिडोरा पीट दिया है आप लोगों को गरीब नहीं दिखाई गरेए आपका विकास हुआ क् गोरखपुर में आदर नहीं यहोगी झी गोरखपुर में चुरियाद दो से 34 करोड का चुरिया बनार जा रहा हुआ ने चुरियों कली घर नहीं होना चाहिए तो आक्सीजन से दो सा बच्चे मर गए आक सीजन का अनुद्ध साभ इंसे फ्लाइटिस का आप देख लिजी लेकिन चेक एंड बैलंस तो होना चाहिए ना इसमें चेक एंड बैलंस नहीं होगा इसमें तो आपको पता है ना समाजवादी पार्टी में चाहिए ना पड़े समझे भीकास नहीं हुआ समाजवादी पार्टी मतलब सफ़ाई गांगरेश का मतलब मायवती जी और हमें 22 करोड पॉपुलेशन तो आप बात करते हैं आपकी तरफ से मैं ही पूछ लेती हूँ फरकाबाद में तो 40-50 लोगों की हत्या नहीं होती हुआ पावर जो क्रेमिनल लॉइं और से दागया है उसमें यह नहीं दिया गया है कि कमिश्टर को भाई कि land acquisition है या circle rate बढ़ाना घटाना या revenue collection है यह power दे दी गई है केवल law and order से है कि माले कहीं पर दंगा भढ़के और वहाँ पर जो पुलिस अधिकारी वहाँ पर मौझूद है अगर उसके पास कमिश्टरी इस पावर नहीं होगी तो बेचारा 144 नहीं लगा सकता वहाँ पर या वहाँ पर कुछ नहीं कर सकता है तो उसके लिए चार बर यह दो महीना का मैसे मैं देख रहा हूं आप देख लेना दो महीना बाद जब तक ये इनके भारती जंदा पार्टी के आधरनी योगी जी के सरकार के नेता इनके मन में साफ मन नहीं होगा ये साफ मन से काम नहीं करेंगे और सबसे बड़ी बात है मैं इनकी पुलिस ब्युस्ता पर सवाल उठाता हूं कि जब तक ये अपने पुलिस अब देखिए इस समय इनको जाच कराना चाहिए कि बाई बच्चे गोली से कैसे मारे गए इतनी है अब मुले सेर में इतनी बड़ी घठिया अरे दंगे में अर्विन जी दो महीने का वक्त मैंने ले लिया अनिरुद जी के साथ हम फिर बैठेंगे और दो महीने बाद चर्चा करेंगे देखिए मीडिया का तो कामी है सवाल उठाना और अगर कमिशनरी सिस्टम के बाद भी अगर ये पालेट प्रोजेक्ट सक्सेस्फुल नहीं होत अनिरुद जी आप हमारे साथ हैं चर्चा में शामिल हुए और अर्विन कठेरिया जी आप भी हमारे साथ चर्चा में शामिल हैं बहुत बहुतël शुक्रिया तो आज फेस टू फेस में मुद्दा यही था कि नोऑड़ा और लखनव में कमिशनरी सिस्टम जो है वो क्योंकि जब तक जनता का भला नहीं होता हम सवाल उठाते रहेंगे और सरकार में जो भी पार्टी है या विपक्ष में भी जो है उन्हें जवाब देना होगा आज इसी के साथ बस फेस टू फेस में बस इतना ही दीजिए जाज़त आप देखते रहें आनाइन टीवी सिर्फ खबर के लिए